इंदौर में लगातार बढ़ते कोरोना वायरस के मामलों को देखते हुए प्रशासन सख्त हो गया है। अब जिले में बिना मास्क पहनकर बाहर निकलने वाले लोगों पर सख्त कार्रवाई करने के साथ ही दो सौ रुपये फाइन वसूला जाएगा। इस संबंध में इंदौर कलेक्टर मनीष सिंह ने आदेश जारी कर दिया है। नियमों का पालन हो, इसके लिए संबंधित अधिकारियों को भी निर्देश दे दिए गए हैं। अब तक ये जुर्माना सौ रुपये था। इस संबंध में कलेक्टर मनीष सिंह ने शनिवार को संशोधित आदेश जारी किया। इसमें कहा गया कि सार्वजनिक स्थानों, कार्यालयों, कारखानों आदि कार्यक्षेत्रों में बिना मास्क पहने पाए जाने वाले प्रति व्यक्ति पर दो सौ रुपये स्पॉट फाइन किया जाएगा। मास्क मुंह के नीचे करके और शारीरिक दूरी का उल्लंघन करके आपस में बात करने वाले लोगों पर भी दो सौ रुपये जुर्माना लगाया जाएगा। कलेक्टर मनीष सिंह के मुताबिक कोरोना को कंट्रोल करने के हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। शहरवासियों से अपील है कि वो गाइडलाइन का सख्ती से पालन करें। गौरतलब है कि अब तक शहर में कोरोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती हुई देखी जा रही है। इसी के चलते ये कदम उठाया गया है। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।